हेलो फ्रेंड्स, आपके अपने चैनल ये sjhindirecipe में आप सभी का स्वागत है। नवरात्रि चल रही है तो हैप्पी नवरात्रि। और आज हम बनाएंगे माता का भोग प्रसाद, क्योंकि अष्टमी नवमी आने वाली है तो इसके लिए हमने सोचा आप लोगों के साथ वीडियो शेयर कर दें, रेसिपी शेयर कर दें। तो इसके लिए हम थोड़ा सा ही प्रसाद बनाएंगे, लेकिन आप लोगों के साथ शेयर करना है इसलिए ज़रूर बनाना है। तो अभी ना चने हमने नाइट में भिगो दिए थे, फूल गए हैं अच्छे से, और अब इनको हमने धो लिया है तीन चार पानी से अच्छे से साफ़ कर लिया है। और जो पानी भी इसमें है वो भी साफ़ है। और साथ में हम इसको डाल देंगे कुकर में, और इसमें थोड़ा सा पानी हम और डाल देंगे। तो टोटल हो गया हमारा एक गिलास के आसपास पानी हो गया है। चने की जितनी क्वांटिटी है उस हिसाब से पानी हो गया है। और बस अब रख देते हैं कुकर पकने के लिए चने। तो अभी गैस पे हमने कुकर चढ़ा दिया है, गैस कर देते हैं ऑन और बस पकने देते हैं। तो चार पांच सीटी आएगी और बस पक जाएंगे हमारे चने। तो होता है ना कि बहुत से लोग हैं ना छोले भी बनाते हैं, कुछ भी बना सकते हो। और छोले तो हम नहीं बनाते, लेकिन हमेशा हमारा जो भोग प्रसाद माता को होता है तो हलवा चना पूड़ी यही होता है, तो यही बनाते हैं। लेकिन दस क्योंकि नौमी अष्टमी में तो शेयर करना थोड़ा सा मुश्किल पड़ जाएगा, फैमिली जब इकट्ठी हो जाती है तो थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि सभी लोग मिलजुल के हम लोग बना लेते हैं प्रसाद। तो अभी ना जब तक हमारे चने पक रहे हैं इतनी देर में हमने चाय भी अपनी बना ली, व्रत वाली भी चाय बना ली। चने भी, चने एक साइड में चने भी पक रहे हैं, एक साइड में हमारी चाय पक रही है। तो अभी चाय हमारी बन गई है और हम चाय छान लेते हैं, पीते हैं चाय। जितनी देर में हम चाय पियेंगे इतनी देर में ना चने हमारे बढ़िया से पक जाएंगे। तो बस लास्ट सीटी हो गई है और अभी हम गैस देते हैं बंद कर। और जब तक हम चने को ठंडे होने देते हैं इतनी देर मैंने पी लिया है चाय। और चाय पीने के बाद अब हम देख लेते हैं तो चने हमारे बढ़िया से हो गए हैं। तो अभी चने हमने रख दिया है साइड में। अब हम पहले बनाएंगे हलवा। तो इसके लिए हमने गैस ऑन कर दिया है, कढ़ाई छोटी सी रखी है क्योंकि हमें थोड़ा क्वांटिटी हमको थोड़ी थोड़ी सी ही बनानी है। तो अभी हमने डाल दिया है इसमें ड्राई फ्रूट, थोड़े से काजू बादाम कट करके और थोड़े से मखाने। तो इनको ना बिल्कुल घी के बिना ही ऐसे ही हम रोस्ट कर लेंगे, हल्का सा भून लेंगे जिससे ना कि थोड़ा सा कच्चापन ना रहे। तो बस हमारे ये हो गए हैं ड्राई फ्रूट अच्छे से भुन गए हैं, उनको निकाल लेते हैं। और इसी में हम डाल देंगे घी।
तो हमने एक बड़ा चम्मच भर के, काफ़ी बड़ा चम्मच है तो भर के हमने घी डाल दिया है। और घी को थोड़ा सा हम पिघलने देंगे और इसी के साथ में अब हम डाल देंगे इसमें सूजी। तो थोड़ी सी हमने सूजी इसमें बनाई है। थोड़ा थोड़ा सा हम क्वांटिटी में बना रहे हैं क्योंकि रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करनी है। तो मैंने सोचा भाई व्रत ही है, सभी लोगों का व्रत है तो बस उस हिसाब से हम बनाएँगे। जो लोग नहीं व्रत हैं वो लोग खा सकें और माता का भोग प्रसाद भी बन जाए। तो बस सूजी को हम भून लेते हैं इस तरह से। लो फ्लेम पे भूनेंगे तो आराम से तीन चार मिनट में, चार मिनट में करीब हमारी सूजी पक जाएगी, अच्छे से भुन जाएगी। जैसे इसका थोड़ा सा कलर चेंज होने लगेगा तो पता चल जाएगा क्योंकि खुशबू भी बहुत अच्छी आती है। तो इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो गया है, लगातार चलाना है, लगातार भूनते जाएँगे, नहीं तो जितना सूजी जल जाएगी। तो सूजी हमारी अच्छे से भुन गई है और खुशबू ना बहुत अच्छे से आने लगी है। सूजी भुन गई है और अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो पहले हम डाल देते हैं थोड़ा सा छींटा। इससे ना एकदम दानेदार हमारा जो हलवा बनेगा ना, बढ़िया सा खिला खिला सा बनेगा दानेदार। तो ये हमारी सिंपल सी रेसिपी है जो माता का भोग प्रसाद, इसमें बहुत ज़्यादा तीम झाम की ज़रूरत नहीं होती है। और अब हम डाल देंगे इसमें पानी। तो एक गिलास से हमने करीब डेढ़ गिलास हमने पानी डाल दिया है। और इसको हम पकने देते हैं, सूजी को ना थोड़ा सा फूलने देते हैं। इसमें आप दूध भी डाल सकते हो, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि दूध वाला हलवा तो हलवा तो भी बनता है पानी से जो ना वही ज़्यादा सबसे ज़्यादा स्वादिष्ट तो वही सबसे ज़्यादा अच्छा होता है। और हमने डाल दिया है चीनी, तो स्वाद के अनुसार हमने चीनी भी डाल दिया है आधी कटोरी। और बस इसको हम पकने देते हैं थोड़ी देर और थोड़ा थोड़ा सा रुक के इसको हम चलाते रहेंगे जिससे ना हलवा हमारा अच्छे से पक जाए। और अभी हमने डाल दिया इसमें इलायची पाउडर, तो हलवा ना थोड़ा सा गाढ़ा होने लगा था और तो हमने इलायची पाउडर भी इसमें डाल दिया खुशबू के लिए, बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। और सूजी ना हमारी गाढ़ी होने लगी है, अच्छे अच्छी तरह से फूल गया है।
और अब हमने डाल दिया इसमें ना, जैसे सूजी थोड़ा सा गाढ़ी हुई वैसे हमने डाल दिया है थोड़ा सा केसर। तो चार पांच धागे हमने केसर के डाल दिए हैं, इससे ना फ्लेवर जो बहुत बढ़िया सा आएगा। और गाढ़ी हो गई है, काफ़ी अच्छा सा हमारा हलवा, रसीला रसीला सा बढ़िया सा हलवा हमारा बन रहा है। और अब हम इसी समय पे डाल देंगे इसमें जो ड्राई फ्रूट हमने काजू बादाम और मखाने जो रोस्ट करके रखे, इनको भी डाल देंगे। तो लगभग हलवा हो गया हमारा तैयार। बहुत ज़्यादा इसको रूखा नहीं बनाएंगे, रसीला तभी रहेगा अच्छा, एकदम जूसी जूसी सा हलवा हमारा बढ़िया सा बन जाएगा। तो हो गया हमारा हलवा बनके बढ़िया सा तैयार। बहुत जल्दी बन जाता है, इसमें बहुत बिल्कुल भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता। और ना थोड़ा सा हम घी और डाल देंगे तो इससे ना बहुत ज़्यादा टेस्ट अच्छा अच्छा आ जाता है। बढ़िया सा सिंपल है लेकिन टेस्ट इतना बढ़िया आ जाता है, एकदम रसीला जूसी सा हमारा हलवा हो गया है बढ़िया सा तैयार। और अब हम इसको रखते हैं निकाल के साइड में और इसी कढ़ाई में हम बनाएंगे चने। तो ये हो गया हमारा, देखो इतना बढ़िया सा हलवा लग रहा है, देखने में ही बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और हमने वही कढ़ाई फिर से धो ली है और इसी में हम बनाएंगे चने। तो अभी हमने फिर से गैस हमने चढ़ा दिया है गैस पे कढ़ाई और डाल दिया है तेल। तो तेल में बनाएंगे, ये घी में चने नहीं बनाएंगे। डाल दिया हमने जीरा, एक चम्मच हमने जीरा डाला और थोड़ी सी हींग डाल दी है। और साथ में अब हम डाल देंगे, जैसे जीरा हमारा चटकने लगा हमने डाल दिया इसमें चने। और चने के साथ साथ में अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से मसाले, तो हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और साथ में गरम मसाला। तो जो नॉर्मल मसाले हैं बस वही वाले हम डालेंगे। तो धनिया, हल्दी, लाल मिर्च, काश्मीरी लाल मिर्च, गरम मसाला और थोड़ा सा ना भुना जीरा भी डाल देंगे, भुने जीरे का पाउडर वो भी डाल देंगे थोड़ा सा, तो बहुत ज़्यादा। और हमने थोड़ा सा बिल्कुल डाल दिया है चने मसाला। तो चने मसाले से ना इसका फ्लेवर बहुत बढ़िया सा आ जाता है। चने में चने का मसाला डाल दो ना तो बढ़िया सा लगता है, इसका टेस्ट बढ़िया आ जाता है। और मिक्स कर देंगे अच्छी तरह से। पहले भी डाल सकते हो इसमें, जैसे मसालों को पहले भी भून सकते हो, लेकिन कोई नहीं है, ज़रूरी नहीं होता है, बाद में भी डाल दो तो अच्छे से पक जाते हैं मसाले हमारे। नमक डाल दिया हमने टेस्ट के अनुसार, नमक भी डाल दिया इसमें। तो चने हमारे अभी ना जब तक हम इनको धीमे धीमे पकने देंगे थोड़ा सा, जैसे मसाले एकदम लो फ्लेम पे पकाएंगे और मसाले ना इनमें अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। थोड़ी सी हमने डाल दिया है कसूरी मेथी।
तो फ्लेवर के लिए थोड़े से मसाले चाहिए चाहिए होते हैं, तभी हमारे जो चने बनेंगे ना बहुत ज़्यादा लाजवाब बनेंगे, एकदम बढ़िया सा जो वो भंडारे में बनते हैं ना बिल्कुल वैसे ही चने हमारे बनेंगे, क्योंकि भंडारे में भी इसी तरह से बनते हैं। और इनको हम थोड़ा ढक देंगे और ढकने के बाद ना इनको हम पकने देंगे। तो जब तक ये हमारे धीमी एकदम लो फ्लेम पे पकते हैं, इतनी देर में हम पूड़ी के लिए आटा लगा लेंगे। इस तरह से जब एक साथ सारे काम हो जाते हैं ना तो बहुत जल्दी से हमारे जो है ना खाना बन के तैयार हो जाता है। तो आटा लगा लेते हैं बढ़िया सा मुलायम सा, बहुत ज़्यादा सख्त नहीं है, बहुत ज़्यादा मुलायम नहीं। तो चने भी हमारे पक रहे हैं और इधर हमने आटा भी लगा लिया है और देख लेते हैं चने का क्या हाल है। तो चने हमारे बढ़िया सा एकदम तैयार हो गए हैं। ये हो गए हमारे चने बढ़िया से तैयार, एकदम देखो बहुत ज़्यादा बढ़िया से लग रहे हैं, बढ़िया से एकदम खुशबू आ रही है। और अब हम रखते हैं इसको साइड में। चने हमारे तैयार हैं तो इनको भी साइड में रखते और बनाएंगे अब पूड़ी। रख देते हैं हम दूसरी कढ़ाई, क्योंकि हलवा चना तो हमने एक ही में बना लिया है, लेकिन पूड़ी के लिए हम दूसरी कढ़ाई चढ़ाएंगे जो हमारे पूड़ी के लिए ही ये रहती है। लोहे की कढ़ाई ना, ये अच्छी पूड़ी इसमें बढ़िया सी बनती हैं, कुछ रेसिपी इसमें अच्छी बन जाती हैं। तो हमने तेल भी डाल दिया है इसमें, और जब तक तेल गर्म होता है, इतनी जैसे कढ़ाई गर्म हुई, तेल गर्म होता है, तब तक हम ना बना लेंगे पूड़ी। तो अभी हम काट लेते हैं छोटी छोटी लोइयाँ। तो लोइयाँ हमने बना ली, सारे पूड़ी के एक साथ हमने लोइयाँ बना ली और बेल बेल के ना पूड़ी थोड़ा सा रख लेंगे, इससे ना और जल्दी आसानी हो जाएगी। हमने लो फ्लेम कर दिया जिससे तेल हमारा आराम से गर्म होगा और इतनी देर में ना हमारी पूड़ियाँ बेल जाएंगी। तो पूड़ियाँ हम बना लेते हैं, बेल लेते हैं पहले। तो ये हो गई हमारी सारी पूड़ी, हमने बेल ली है एकदम, तो बढ़िया से पूड़ी तैयार हो गई। अब हम देख लेते हैं कि घी तेल हमारा गर्म हो गया है नहीं, तो कढ़ाई बढ़िया से गर्म हो गई है और थोड़ा सा ना किनारे इस तरह से लगा देंगे जिससे ना हमारी पूड़ी चिपकेगी नहीं और आसानी से फिसल जाएगी इसमें। और बस फटाफट से हम बना लेते हैं, पूड़ी तल लेते हैं। और हर एक पूड़ी ना एकदम बढ़िया सी फूलनी चाहिए।
तो इस तरह से हम बहुत जल्दी बना लेते हैं पूड़ी। तो सारी पूड़ी ना हम इसी तरह से बना लेंगे। और जितनी भी पूड़ी हमने बनाई, सारी एक भी ऐसी पूड़ी नहीं गई जो ना फूली हो, सारी पूड़ी फूल गई हैं बहुत ज़्यादा बढ़िया से। तो हमारी रेसिपी हो गई हलवा, चना पूड़ी, माता का भोग, प्रसाद तैयार हो रहा है। तो फ्रेंड्स, ये बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। हलवा, चना पूड़ी बनाने में बहुत टाइम नहीं लगता है, फटाफट से सारे काम हो जाते हैं। दस मिनट, दस बारह मिनट में हमारा ना भोग प्रसाद तैयार हो जाता है। अगर क्वांटिटी ज़्यादा होती है तो थोड़ा सा दो तीन मिनट ज़्यादा टाइम लग सकता है, इससे ज़्यादा नहीं लगता है, क्योंकि बहुत जल्दी बन जाते हैं। तो बहुत आसानी से, बहुत आसान तरीके से बना लो। इस तरह से देखो, फूली फूली सारी फूली हुई हमारी पूड़ी निकल रही हैं और जो बची हुई हैं उनको भी हम निकाल लेते हैं फटाफट से। तो ये हो गई हमारी पूड़ी बन गई हैं और एकदम सारी पूड़ी फूली फूली से बढ़िया से बन गई हैं। हलवा चना भी हमारा तैयार हो गया। तो फ्रेंड्स, ये हो गई हमारे माता का भोग प्रसाद, अष्टमी या नवमी जब भी आप करो तो इस तरह से ये बनाना बहुत आसान तरीका है बनाने का और झटपट बन जाता है। तो फ्रेंड्स, अगर हमारी आज की रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना और जो लोग हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना। मिलेंगे न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, थैंक यू.